दोस्तों, इंडियन फिल्म इंडस्ट्री की फिल्मों में अगर विलन ना हो तो फिल्म देखने का क्या मज़ा, और अगर मेन विलन के साथ उसके गुर्गे हीरो से ना पिटे तो फिर मज़ा अधूरा सा लगता है। और दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं इंडियन फिल्म इंडस्ट्री के उन फाइटर्स के बारे में जो कि फिल्मों में हीरो से तो बहुत लड़े, लेकिन रियल लाइफ में वे ज़िंदगी से फाइट नहीं कर पाए और बहुत ही जल्दी दुनिया को अलविदा कह गए। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Bollywood Unboxing में। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल Bollywood Unboxing पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि हम फिल्मों से जुड़ी अंदर की बातें आपके लिए लाते रहते हैं। दोस्तों, आज के इस स्पेशल वीडियो की कड़ी में जिस कलाकार का पहला नंबर आता है उसका नाम है अभिनेता Gavin pacard. फिल्म सड़क में महारानी बने सदाशिव अमरापुरकर का गुंडा साइड हीरो तो आपको याद ही होगा। दोस्तों, Gavin pacard अर्ल और बारबारा pacard के पांच बच्चों में सबसे बड़े बेटे थे। उनके फादर एक कंप्यूटर एक्सपर्ट थे, जबकि उनकी मां कोंकणी महाराष्ट्रियन महिला थी। Gavin pacard के दादा जॉन pacard एक आयरिश अमरीकी थे, जो कि अमरीकी सेना के मेंबर के रूप में बेंगलोर आए थे और उन्होंने वहीं बसने का फैसला कर लिया था। Gavin pacard अपनी फिजिक के लिए जाने जाते थे और उन्होंने स्टेट लेवल से लेकर नेशनल लेवल तक बॉडी बिल्डिंग कंपटीशन विन किए थे। दोस्तों, आपको जानकर ये हैरानी होगी कि pacard ही वो इंसान थे जिन्होंने संजय दत्त, सुनील शेट्टी, सलमान खान, यहाँ तक कि सलमान खान के बॉडीगार्ड शेरा को बॉडी बिल्डिंग से परिचित करवाया। दोस्तों, Gavin pacard ने साल 1988 में मलयालम फिल्म आर्यन से फिल्मों में अपनी शुरुआत की थी, जिसमें उन्होंने मुंबई के लोकल गुंडे मार्टिन की भूमिका निभाई थी। bollywood में उनका डेब्यू साल 1989 में आई फिल्म इलाका से हुआ, जिसके कारण उनकी पहचान संजय दत्त से हो गई। साल 1989 में ही Gavin pacard ने मलयालम डायरेक्टर पी पद्मराजन की फिल्म सीजन में फुल लेंथ रोल निभाया, जो कि उनके करियर की बेस्ट परफॉर्मेंस माना जाता है। इस मलयालम फिल्म में उन्होंने अभिनेता मोहनलाल के साथ स्क्रीन शेयर की थी। साल 1991 में आई Mahesh भट्ट निर्देशित फिल्म सड़क में वे साइड हीरो का रोल करके दर्शकों की नज़र में आए। इसके बाद उन्होंने bollywood में साथी, पत्थर के फूल, फतेह, त्रिदेव, थानेदार, चमत्कार, तिरंगा, दीदार, पहचान, आंखें, वक्त हमारा है, तड़ीपार, मोहरा, हम हैं बेमिसाल, जल्लाद, करण अर्जुन और कहर जैसी बड़ी और सफल फिल्मों में अभिनय किया या विलन के दाएं बाएं हाथ के रूप में रोल प्ले किए। साल 2002 में उनकी तीन फिल्में आई थी जो उनकी अंतिम फिल्में थी। ये फिल्में थी जानी दुश्मन, ये है जलवा और क्रांति। दोस्तों, Gavin pacard ने फेमस धारावाहिक शक्तिमान में भी अभिनय किया था और वे दूरदर्शन के साइंस फिक्शन धारावाहिक इंद्रधनुष में भी दिखाई दिए थे। अपने सुनहरे दौर में वे अंधेरी ईस्ट में सिगरेट की फैक्ट्री के सामने रहा करते थे और अक्सर वहां के लोकल लोगों के बीच वड़ा पाव खाने आया करते थे। साल 2002 के बाद Gavin pacard का करियर ढलान पर आया और उन्हें काम मिलना बंद हो गया। साल 2010 में ही कल्याण में एक मार्केट में वे एक हादसे का शिकार हो गए, जिसमें उनका पैर टूट गया, जिस पर उन्हें वसई के सियोन हॉस्पिटल में लाया गया। अपने आखिरी दिनों में वे काफ़ी अकेले हो चुके थे, क्योंकि उनकी पत्नी से उनका तलाक हो चुका था। वे ठीक होने के बाद भी फिल्मों में काम पाने के लिए संघर्ष कर रहे थे। उन्होंने फिल्म इंडस्ट्री पर उनकी मदद न करने का कई बार आरोप भी लगाया। दोस्तों, Gavin pacard की मृत्यु 18 मई 2012 में रेस्पिरेटरी रिलेटेड डिसऑर्डर से हो गई थी, जिसके बाद अगले दिन सेंट एंड्रू डेमी ग्राउंड में उन्हें दफनाया गया। जिस समय उनकी मृत्यु हुई उस समय वे मात्र सैंतालीस साल के थे।
जब उनका अंतिम संस्कार किया गया तब वहां लगभग 200 लोग अवेलेबल थे, लेकिन दुर्भाग्य यह रहा कि फिल्म इंडस्ट्री का एक भी बंदा वहां शामिल नहीं हुआ। उनकी मृत्यु के समय वे एक फिल्म रॉकी द स्लेव की शूटिंग कर रहे थे, लेकिन यह फिल्म आज तक रिलीज नहीं हो पाई। Gavin pacard की मौत के बाद उनके परिवार की आर्थिक मदद के लिए अभिनेता संजय दत्त आखिरकार आ गया है। उन्होंने अपने आप को उनकी बेटियों का गॉडफादर घोषित कर दिया। दोस्तों, Gavin pacard की दो बेटियां हैं, एरिका pacard और कामिली काइला pacard, जिसमें से एरिका pacard एक मॉडल है और bollywood की अपकमिंग एक्ट्रेस है। दोस्तों, आज के इस वीडियो की कड़ी में हमारे अगले कलाकार आते हैं अभिनेता Mahesh anannd। 13 अगस्त 1961 में जन्मे Mahesh anannd ने हिंदी, तमिल, तेलुगु और मलयालम भाषा की कई फिल्मों में काम किया। वे कराटे में ब्लैक बेल्ट थे। उन्होंने फिल्मों में अभिनय करने से पहले साल 1982 में आई कमल हासन रीना रॉय स्टारर फिल्म सनम तेरी कसम में टाइटल सीक्वेंस में डांस किया था। इस डांस में केवल Mahesh anannd के शेडो को ही डांस करते हुए बताया गया था। इसके बाद उन्होंने फिर से कमल हासन और रीना रॉय स्टारर फिल्म करिश्मा में अभिनय किया। दोस्तों, Mahesh anannd अभिनेत्री तारा देवी के बेटे थे। तारा देवी ने 40 और 50 के दशक में कई पौराणिक भारतीय फिल्मों में काम किया, जिसमें से साल 1949 वाली फिल्म कृष्ण रुक्मणी मुख्य फिल्म थी। वे जब मात्र 2 साल के थे तभी उनकी माताजी का देहांत हो गया था। वे जब बड़े हुए तो उन्होंने पढ़ाई के लिए कॉलेज में एडमिशन लिया। तब उनकी कॉलेज में किमी काटकर पढ़ा करती थी। दोस्तों, अभिनेता Mahesh anannd एक ब्लैक बेल्ट होने के साथ साथ एक ट्रेंड डांसर भी थे। फिल्मों में आने से पहले वे प्रोफेशनल फाइट भी लड़ चुके थे। साल 1980 में 11 अगस्त के दिन रीना रॉय की बहन बरखा रॉय की मुलाकात Mahesh anannd से हुई थी। एक दिन बरखा अपनी कार ठीक करवाने Mahesh anannd के गैरेज में पहुंची थी। वहीं दोनों की दोस्ती हो गई थी। Mahesh को यह पता नहीं था कि बरखा एक्ट्रेस रीना रॉय की बहन है। एक दिन Mahesh को बरखा ने अपने घर पार्टी में बुलाया। तब उन्हें पता चला कि वे रीना रॉय की बहन है और तभी वहीं पर उनकी मुलाकात रीना रॉय से कराई गई। और तभी वहीं पर Mahesh anannd को अपना पहला bollywood डेब्यू मिला फिल्म सनम तेरी कसम से। दोस्तों, बाद में Mahesh anannd ने बरखा रॉय से शादी भी कर ली थी, लेकिन कुछ समय बाद दोनों अलग हो गए। साल 1985 में आई फिल्म भवानी जंक्शन वो पहली फिल्म रही जिसमें उन्होंने नेगेटिव रोल प्ले किया था। डायरेक्टर और प्रोड्यूसर बी सुभाष की फिल्म टार्जन के लिए पहली पसंद हालांकि Mahesh anannd ही थे, लेकिन उन्हें हेमंत बिरजे उस रोल के लिए ज़्यादा फिट लगे। साल 1986 में एक्टिंग का कोई प्रस्ताव न आने के कारण तंग आकर Mahesh anannd और उनके मॉडल मित्र जफर लाल जी ने एक एडवर्टाइज कंपनी खोली थी, जो केवल एडवर्टाइज वीडियो बनाती थी। इस कंपनी को जफर के ससुर ने फाइनेंस किया था, जिसका नाम था स्टेलिन प्रोडक्शन। साल 1986 में ही बप्पी सोनी ने उन्हें प्रिया तेंदुलकर के साथ कास्ट किया सस्ती दुल्हन महंगा दूल्हा नाम की फिल्म से। इसके बाद उन्हें सारे विलन टाइप के रोल ऑफर हुए और उन्होंने इंसाफ, शहंशाह, गंगा जमुना सरस्वती, हथियार, इलाका, मुजरिम, तूफान, स्वर्ग, जुर्म, थानेदार, इंद्रजीत, अकेला, विश्वात्मा, क्रांतिवीर और लाल बादशाह जैसी बड़ी फिल्मों में काम किया। उनकी लास्ट फिल्म थी गोविंदा के साथ साल 2019 में आई फिल्म रंगीला राजा।
दोस्तों, महेश आनंद ने इस इंडस्ट्री के सभी बड़े कलाकारों जैसे Amitabh Bachchan, शशि कपूर, धर्मेंद्र, विनोद खन्ना, शत्रुघ्न सिन्हा, अनिल कपूर, सनी देओल, जैकी श्रॉफ, संजय दत्त, सलमान खान, गोविंदा, कमल हासन, अक्षय कुमार और मिथुन चक्रवर्ती के साथ फिल्में की। सिनेब्लिट्ज मैगजीन के साल 1992 के जून एडिशन में महेश आनंद का पार्ट टाइम एस्कॉर्ट होने के बारे में एक आर्टिकल छपा था। नब्बे के दशक के शुरुआत में ही महेश आनंद की कार फुटपाथ पर सो रहे तीन लोगों के ऊपर चढ़ गई थी, जबकि उस समय सुबह की तीन बजी थी। Amitabh Bachchan के घर के सामने हुई इस घटना के कारण यह स्टोरी मीडिया की सुर्खियां बन गई थी। बाद में अमिताभ ने ही महेश आनंद को सभी कानूनी लफड़ों से बचने में मदद की थी। दोस्तों, महेश आनंद का करियर एज ए विलन एकदम मस्त चल रहा था कि साल 2000 की शुरुआत में ही एक फिल्म की शूटिंग के दौरान स्टंट करते समय महेश के साथ एक दुर्घटना घट गई। उन दिनों सुरक्षा के लिए कोई केबल तार नहीं हुआ करते थे। महेश की पीठ पर गंभीर चोट लगी और वे छः महीने तक हॉस्पिटलाइज रहे। अगले तीन साल तक वे बिस्तर पर पड़े रहे, जहां उन्होंने बहुत सारी जमा रकम खो दी। इसी गैप के कारण उनके फिल्म उद्योग के सारे संपर्क टूट गए और काम के लिए उन्हें दर दर घूमना पड़ा। चौदह साल बाद गोविंदा की वजह से उन्हें फिर से सिल्वर स्क्रीन पर आने का मौका मिला फिल्म रंगीला राजा से साल 2019 में। दोस्तों, महेश आनंद ने अपनी लाइफ में पाँच से छः शादियां की थी। उन्होंने अपने कुछ फैंस के सामने खुलासा भी किया था कि वे पेनक्रियास कैंसर से पीड़ित हैं। दोस्तों, 9 फरवरी 2019 में उनके फ्लैट में ही महेश आनंद ट्रैक सूट पहने सोफे पर बैठे हुए मृत पाए गए, जबकि उनका टीवी चालू था। उनके बगल में पड़ी टेबल पर एक खाने की प्लेट और शराब की बोतल मिली थी। जब उनकी नौकरानी ने कई बार उनके फ्लैट की घंटी बजाई और अंदर से कोई प्रतिक्रिया नहीं आई तो नौकरानी ने उनकी बहन को सूचित किया। उनकी बहन भी तुरंत ही वर्सोवा पुलिस के साथ वहां पर पहुंची। महेश आनंद की पांचवी पत्नी लाना आनंद ने हॉस्पिटल से उनका पार्थिव शरीर लिया, जो कि बेलारूस से आई थी। वे महेश आनंद की बहन लता दास गुप्ता के साथ उनके अंतिम संस्कार में भी शामिल हुई। उनके परिवार वालों ने उनकी अस्थियों को नासिक में विसर्जित कर दिया। दोस्तों, अभिनेता महेश आनंद के साथ भी लगभग Gavin pacard जैसा ही हुआ। दुर्घटना के बाद उन्हें भी काम मिलना बंद हो गया और वहीं उनकी मौत का कारण भी बना, जबकि वे इस समय मात्र अट्ठावन साल के ही थे। दोस्तों, वीडियो की कड़ी में हमारे अगले कलाकार हैं अभिनेता Jack gaud. साल 1958 में राजस्थान के खेतड़ी में जन्मे Jack gaud इंडियन नेवी में थे। वे हमेशा से ही अभिनेता बनना चाहते थे, लेकिन उन्हें नौसैनिक बनना पड़ा। नौसेना छोड़ने के बाद वे साल 1984 में इस इंडस्ट्री का हिस्सा बने। हालांकि Jack gaud फिल्मों में हीरो बनने आए थे, लेकिन उनकी फिजिक के कारण उन्हें हमेशा विलेन के रूप में पेश किया गया। उनकी पहली अभिनीत फिल्म थी साल 1984 में आई फिल्म इंसाफ कौन करेगा, जिसमें धर्मेंद्र और रजनीकांत एक साथ दिखाई दिए थे। इसके बाद उन्होंने सामरी थ्री डी, वतन के रखवाले, गंगा जमुना सरस्वती, तेजाब, तूफान, क्रोध, इज्जतदार, प्यार का मंदिर, तहलका, करण अर्जुन, रावण राज, जुड़वा, कोयला, वास्तव और हथियार जैसी बड़ी फिल्मों में अभिनय किया। फिल्म करण अर्जुन में उनके द्वारा निभाया गया शमशेर सिंह का यादगार किरदार आज भी दर्शकों को याद आता है और फिल्म वास्तव और हथियार में निभाया गया उनका फ्रैक्चर बंडिया का किरदार भी आज काफ़ी फेमस है। उनकी आखिरी रिलीज फिल्म थी खुदा कसम, जो कि साल 2010 में उनकी मौत के 10 साल बाद रिलीज हुई थी, क्योंकि यह फिल्म 13 साल से मेकिंग में थी।
दोस्तों, इतने सक्सेसफुल करियर के बाद 8 जून 2000 को मुंबई में उन्हें अपने घर में ही बयालीस साल की उम्र में दिल का दौरा पड़ा और जिससे उनकी मृत्यु हो गई। उनकी मौत के बाद वे अपनी पत्नी और दो बेटों को छोड़ गए, जिनमें से उनके एक बेटे अमित जे गौड़ एक अभिनेता है। दोस्तों, Jack gaud की एक सक्सेसफुल फिल्म बेटी की सक्सेस के बाद उसी फिल्म के निर्माता ने उन्हें मेल लीड रोल को लेकर एक फिल्म काली अनाउंस की थी, लेकिन यह फिल्म अनाउंसमेंट के बाद ठंडे बस्ते में डाल दी गई थी। दोस्तों, वीडियो की कड़ी में जिस अभिनेता का अगला नाम आता है उस अभिनेता का नाम है manik irani यानी कि billa. 23 अक्टूबर 1953 में जन्मे manik irani बचपन से ही दारा सिंह की फिल्मों के बहुत बड़े प्रशंसक थे। manik irani को billa नाम मिला फिल्म हीरो से और इसके बाद वे इसी नाम से इंडस्ट्री में जाने जाने लगे। अपने शुरुआती दौर में manik irani ने काम के लिए m.b.shetty से संपर्क किया था। शेट्टी ने उनके काफ़ी मजबूत शरीर को देखकर उन्हें बॉडी डबल का काम फिल्मों में दिलवाया। manik irani ने अपना करियर फिल्म दुनिया का मेला से स्टार्ट किया था, जो कि साल 1974 में रिलीज़ हुई थी। इसके बाद उन्होंने कई बड़ी और बेहतरीन फिल्मों में विलेन के रोल प्ले किए, जैसे दीवार, कालीचरण, त्रिशूल, विश्वनाथ, मिस्टर नटवरलाल, शान, सिलसिला, आमने सामने, नास्तिक, हीरो, ज़मीन आसमान, दुनिया, मर्द, कसम पैदा करने वाले की और गिरफ्तार के साथ कर्मा। उनकी लास्ट रिलीज फिल्म थी साल 2001 में रिलीज बदला औरत का, जो कि एक रुकी हुई फिल्म थी। इस फिल्म में उन्होंने जंगा दादा का किरदार निभाया था। दोस्तों, manik irani ने हिंदी के अलावा तेलुगु, कन्नड़ और तमिल भाषा की कई फिल्मों में अभिनय किया था। manik irani ने पेगामी मौत नाम की एक फिल्म की स्क्रिप्ट भी लिखी थी, जिसमें वे मिथुन चक्रवर्ती को एज ए हीरो चाहते थे, लेकिन चीज़ें ठीक से बैठ नहीं पाई। दोस्तों, एक अफवाह manik irani के लिए फैली हुई है कि उनकी मौत फिल्मों में स्टंट करते हुए हुई थी, जबकि यह सरासर गलत है। उनका निधन साल 1994 में जून महीने में लंबी बीमारी के कारण हुआ था। वे कई सालों से शराब की लत से जूझ रहे थे। उन्हें जॉन्डिस हो गया था, जिसके कारण वे अस्पताल में भर्ती कराए गए थे। दोस्तों, अस्पताल में भर्ती रहने के दौरान भी उन्होंने शराब पीना जारी रखा और अंत में उनका निधन हो गया। उनकी मौत के बाद वे उनके पीछे अपनी पत्नी को छोड़ गए। उनका एक बेटा भी था जो बहुत पहले ही कम उम्र में गुजर गया था। दोस्तों, मात्र 40 वर्ष की उम्र में ही उनका देहांत बहुत ज़्यादा शराब पीने से हो गया था। दोस्तों, वीडियो की कड़ी में हमारे अगले कलाकार हैं यूसुफ खान उर्फ यशराज उर्फ jabisco। यूसुफ खान का जन्म 1 मई 1940 को इजिप्ट में हुआ था। उन्होंने 70 और 80 के दशक में कुल मिलाकर 35 फिल्में की थी। जब उन्होंने फिल्म बॉम्बे टू गोवा में अभिनय किया था तब उनका स्क्रीन नेम यशराज रखा गया था। फिल्म अमर अकबर एंथोनी में अपने कैरेक्टर jabisco के कारण वे इस नाम से भी काफ़ी फेमस हुए। वे फिल्म अमर अकबर एंथोनी में परवीन बाबी के बॉडीगार्ड बने थे। यूसुफ खान अमर अकबर एंथोनी के अलावा हम किसी से कम नहीं, परवरिश, चांदी सोना, विश्वनाथ, देश परदेश, मुकद्दर का सिकंदर, आपके दीवाने, कर्ज, नसीब, डॉन, जमाने को दिखाना है, अशांति, खुददार, देश प्रेमी और डिस्को डांसर जैसी फेमस फिल्मों में दिखाई दिए।
वे अभिनेता फराज खान के पिता थे, जिन्होंने साल 1996 में फिल्म फरेब से अपने करियर की शुरुआत की थी। हालांकि फराज को फिल्म मैंने प्यार किया के लिए साइन किया गया था, लेकिन शूटिंग शुरू होने के कुछ ही दिन पहले उन्हें जॉन्डिस हो गया और उन्हें सलमान खान से रिप्लेस कर दिया गया। दोस्तों, अभिनेता यूसुफ खान की साल 1985 में 44 साल की उम्र में ही हार्ट अटैक से मृत्यु हो गई थी। वे टेलीविज़न अभिनेता फहमाद खान के सौतेले पिता भी हैं। दोस्तों, इस आज के स्पेशल वीडियो की कड़ी में हमारे अगले कलाकार हैं मुद्दू बाबू शेट्टी यानी कि M B Shetty. M B Shetty का जन्म बेंगलुरु में 1 जनवरी 1938 को हुआ था। वे उडुपी से मुंबई पहुंचे थे काम की तलाश में और उनकी मातृभाषा तुलु थी। हालांकि उन्होंने अपना career as a waiter start किया था, लेकिन बाद में उनकी मजबूत पर्सनैलिटी के चलते वे बॉक्सिंग और बॉडी बिल्डिंग में एंटर हो गए। कुछ समय बाद उन्होंने फेमस फाइट मास्टर अजीम को फिल्मों में असिस्ट किया और उनकी फिल्मों के लिए वे बॉडी डबल और फाइट मास्टर के रूप में काम करने लगे। दोस्तों, एक फिल्म में वे प्रेमनाथ और प्रदीप कुमार के बॉडी डबल के रोल में काम कर रहे थे कि अभिनेता प्राण की नज़र उनके ऊपर पड़ गई। उन्होंने एम बी शेट्टी को as a independent fight choreographer के रूप में फिल्म मुनीम जी में ब्रेक दिलवाया। दोस्तों, एम बी शेट्टी की पहली पत्नी का नाम विनोदिनी था, जो कि एक कथक नृत्यांगना थी। एम बी शेट्टी ने सत्तर के दशक की कई हिंदी और कन्नड़ फिल्मों में खलनायक और उसके गुर्गे के रूप में रोल प्ले किए। दोस्तों, एम बी शेट्टी ने सैकड़ों फिल्मों में काम किया, जिसमें से Don, the great gambler, Trishul, Deewaar और शालीमार जैसी फेमस फिल्में भी शामिल हैं। शेट्टी ने नवरातिनम नाम की एक तमिल फिल्म में भी एम जी रामचंद्र के साथ में अभिनय किया था। दोस्तों, फिल्मों में फाइट सीन कोरियोग्राफ करते समय उनकी मुलाकात जूनियर आर्टिस्ट रत्ना से हुई, जो उन्हें फाइट डायरेक्ट करने में असिस्ट भी किया करती थी। वहीं उन्होंने रत्ना से शादी कर ली थी। दोस्तों, एम बी शेट्टी का करियर बड़ी रफ्तार से चल रहा था कि उनके साथ भी एक बहुत बड़ी घटना घट गई। हुआ यूं कि साल 1980 के आसपास फिल्म बॉम्बे 405 माइल की शूटिंग करते समय फिल्म के हीरो शत्रुघ्न सिन्हा के स्टंट डबल मंसूर की दुर्घटना में मृत्यु हो गई, वह भी स्टंट करते समय। कहा यह गया कि मंसूर गैस पेट्रोल स्टेशन के ऊपर से कूद तो गया, लेकिन टाइम मैचिंग न हो पाने के कारण वह उस कतार में नहीं कूद पाया जहां उसे कूदना था। मंसूर की मौत का इल्ज़ाम शेट्टी के ऊपर आया, क्योंकि शेट्टी उस दिन शराब पिए हुए थे। वे उन दिनों काफ़ी शराब पिया करते थे। दोस्तों, शेट्टी ने मंसूर की मौत का जिम्मेदार खुद को ही मान लिया और डिप्रेशन में रहने लगे। उन्होंने बहुत ज़्यादा शराब पीना शुरू कर दिया, जिसके कारण 23 जनवरी 1982 के दिन मात्र 44 साल की उम्र में उनका निधन हो गया। दोस्तों, शेट्टी का वैवाहिक जीवन काफ़ी विवादास्पद रहा। उनकी पहली पत्नी विनोदिनी शेट्टी से उनके दो बेटे हृदय शेट्टी और उदय शेट्टी एवं एक बेटी छाया शेट्टी है। उनके बेटे हृदय शेट्टी ने तो साल 2004 में आई फिल्म प्लान का डायरेक्शन भी किया था। एम बी शेट्टी की फैमिली और उनकी पहली पत्नी ने कभी भी शेट्टी की दूसरी शादी को मान्यता नहीं दी। शेट्टी की दूसरी शादी से रोहित शेट्टी का जन्म हुआ था और वे आज एक बेहतरीन डायरेक्टर और प्रोड्यूसर हैं। दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा शराब पीने के कारण यहाँ एक और बेहतरीन फाइट मास्टर को इस इंडस्ट्री ने बहुत ही कम उम्र में गंवा दिया। एम बी शेट्टी की मौत भी लगभग manik irani और Mahesh anand की तरह हुई थी। इस इंडस्ट्री की फाइट को डायरेक्ट करने वाले वो सारे फाइट डायरेक्टर या फाइटर्स अपनी ज़िंदगी से फाइट नहीं कर पाए और बहुत ही जल्दी दुनिया को अलविदा कह गए।
दोस्तों, हम आपके लिए इसी तरह के और भी वीडियो लाते रहेंगे। वीडियो में हमारे द्वारा की गई कोशिश अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और आपके और अपने चैनल Bollywood Unboxing को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।